RBI ने ऐसे सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ी रहादी है, जिन लोगों ने लोन लिया हुआ है और वो लोन नहीं चुका पा रहे हैं, चाहिए आपने परसन लोन लिया है, एजुकेशन लोन लिया है, गाड़ी का लोन है, हाउसिंग लोन है, आपका एप्लिकेशन से ल बैंक में पहले application दी और bank ने आपके application पर सुन्वाई नहीं की तो आप सिधा RBI में कब्लेड कर सकते हैं। मैंने पहले ही बताया था RBI जनता के हिव के लिए काम करने कोशिश कर रहा है। हम जितनी भी application दे रहे हैं RBI उस पर संग्यान ले रहा है। अभी वित्बंतराले जब मैंने टीम बेजी थी उन्होंने बताया था कि आप जो जो फाइल यहां बेजते हैं वो सारी फाइले हम RBI को बेज देते हैं और RBI उनती आधार पर action ले रहा है। अभी पहले भी अपने देखा था बहुत सारे applications को जो अवे तरीके से उगाही कर रहे थे, loan दे रहे थे, loan के कुछ अक्र में लोग को फसा रहे थे, दंदल में फसा रहे थे, ऐसे बहुत सारे Chinese application को बंद किया गया है। लगातार हम ऐसे application की जानकारी भी RBI को दे रहे और RBI संग्यान ले भी रहा है। के लोग ने मता है, के लोग ने मता है, GST के बाद, उनका वैपार बंद हो गया, नौकरी छूड़ गई, और उनके बस कमाय का कोई साधन नहीं रहा। तो RBI कहता है, यदि आपके सिती जैनवन है और आपके बस कमाय का साधन नहीं रहा, जब आपने लोन लिया था तब आपके बस कमाय का साधन था, तो आप ये जानकारी सबसे पहले अपने बैंक को दें, बैंक को बताएं। और मैं भी बारबर बोलता हूँ, बैंक के साथ कम्यूनिकेशन चालू रखे, और बैंक के साथ जितना भी कम्यूनिकेशन करें, सब रिटर्न में करें, कोई भी ओरल कम्यूनिकेशन ना किया जाए। फिर भी अगर आपको लग रहा है, आने वाले समय में आपके सिति खराब हो सकती है, आप उत्वी M.I. ने कर पाएंगे, बैंक से जाकर के बात करें। लिटर्न में बात करें, लैटर दीजिए, कि मेरी अभी सिति ऐसी है, मैं M.I. भर पा रहा हूँ, या नहीं भर पाऊंगा, या आगे मेरी सिति खराब हो सकती है, या वरत्मान में नहीं भर पा रहा हूँ, मेरा लोन को रिसेटल किया जए। वह सा लोगों ने किया, रिसेटल में उसमें क्या हुआ, उनको M.I. को कम कर दिया गया, उनके साफ से बना दिया गया, फ्रुदा डूरेशन बढ़ गया, लेकिन M.I. कम होगी, कही जगा पर उन्हें कुछ पीरेट दे दिया गया, छे मेने का एक साल का पीरेट दे दिया ग लोगों ने बताया, कि मेरी M.I. जिस डेट को आती है, और अमाउन मेरा उससे चार दिमाद आता है, तो हर बार मुझे पैनल्टी लग रही है, तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, बैक पर जाकर कैप्लिकेशन दे सकते हैं, कि मेरी M.I. की डेट को एक हफता आगे बढ़ाया ज दिया, अब कम से कम आपके पस कोई प्रूफ होगा, कल अगर बैंक आपको डिफॉल्टर करता है, आपके खिला केस करता है, या कोड जाता है, तो आपके पस सबूत होगा, और जो रिकवरी एजेंट्स आपको परिशान कर रहे है, रिकवरी एजेंट्स के लिए भी कुछ guidelines है वो सुबह 9 बेजे से पहले आपको call नहीं कर सकते हैं शाम को 7 मज़े बाद आपको परिशान नहीं कर सकते हैं आपके loan कितना है आपके पुडोसियों को रिष्ट्यारों को जानकारों को नहीं बताया जा सकता यह जानकारी गुपत रखी जाती एक किसके ओपर कितना loan है यह आपकी परस्नल जानकारी है और इसको सारवemosic नहीं किया जा सकता आपके guarantor को आपके पुडोसियों को आपके रिष्ट्यारों को harress नहीं किया जा सकता को phone call नहीं कर सकता बत्तमीज नहीं कर सकता, उनके साथ मिजबेव नहीं कर सकता, आपके परिवार के साथ मिजबेव नहीं कर सकता, यहां तक कि के लोगों ने बताया, लोन हस्बेंट के नाम है, और घर आकर के वाइफ को बच्चों को परिशान किया जा रहा है, जिबके हस्बेंट वहाँ अविलेबल नह और आपका नाम लिख दिया तो कल आपकी नौकरी तो जाएगी याईगी आपको सजा भी होगी बहुत सारी जगा हमने देखा है recovery agent को सजा मिली है recovery agent जेल में उनकी पूरी कमपनिय बंद हो गई है और उनके कमपनियों के मालिक भी जेल में है ऐसा कोई गलत कदम मत उठाइए किसी को परिशान मत करिए और मैं आपको भी बताना चाहता हूँ आपने लोन लिया, करजा लिया, समय पर नहीं चुका पारे इसमें आपकी गलती नहीं है इसके लिए सरकार की गलत नीत यां जिम्मेदार है और आपको ये बात खुल कर बोलनी पड़ेगी रिटर्ण में दीजिए, जो भी आपके साथ हुआ दो, तीन, चार, पांच पेज में पूरा लिखे बैंकों भी इंफोमेशन दीजिए और आर्बिया में भी कंप्लेट करिए इस लिंक पर जाएए, इस लिंक पर कंप्लेट करिए तीस दिन के अंदर-अंदर आगर आपकी कोई कंप्लेट है तो आर्बिया उस पर जवाब देगा, संग्याल लेगा और वहाँ पर अपनी सारी जानकारी बताइए पहले बैंक से कम्मुनिकेट करना है अगर बैंक आपकी बात नहीं सुना रहा है बैंक आपको हरस कर रहा है, कोई अपलीकेशन वाला हरस कर रहा है कोई SVE हरस कर रहा है, जिस से आपने लोन लिया, कोई NBFC वाला किसके जो गुरगे आते हैं, रिकवरी एजएंट आते, बदमाश आते हैं वो परिशान कर रहे हैं, उनकी सारी शिकायत आर्वियाई में करिए, आर्वियाई इस पर संग्यान मिलेगा और आर्वियाई आपकी मदद भी करेगा, सरकार से हम लोग बाचीत करी रहे हैं, आपने फॉर्म भरी दिया होगा कर्जा मुक्तिय भीहान का, नहीं भराया तो होगे, छे बार हमारा डेलिगेशन जा चुका है, वितमन राले, लगातार उसे बाचीत की जा रही है, और मुझे पूरा विश्वास है, आज नहीं तो कल सबका कर्जा माफ होगा, कोई गलत कदम मत उठाएए, आप करजे की दंदल में फसे, इसमें आपकी गल्ती नहीं है इसके लिए सरकार की गलत नहीं तिया जिमेदार है, और आज नहीं तो कल सरकार को इस पर संग्याल लेना पड़ेगा, सरकार को सबका कर्जा माफ करना पड़ेगा, हम सब संगटित हो करके एक जुस्से की मदद करेंगे, इस आपदा से इस बुरे वक्त से जरूर पार